राशी ने क्या खूब कहा है लोग आपको दोका देते रहेंगे जब तक आप उन्हें मौका देते रहेंगे नमस्कार मित्रो राथे राथे स्वागत है आपका अपना यूटूब जैनल डी एमार राशी फल मैं मित्रो आज हम बात करने जा रहे हैं तुला राशी वाले लोगों की तुला राशी वाले लोगों का तेरे जन्वरी दिन बुदवार कैशा रहिने वाला है मित्रो आज हम इस वीडियो में आज तुला राशी वाले लोगों का परिवारिक जीवन कैशा रहेगा और उनका विजनिस वैपार कैशा चलेगा उन लोगों का दिन कैशा रहेगा मित्रो आज हम इस वीडियो में आज का शंपूर राशी फल बताएंगे और मित्रो आपकी भी तुला राशी है तो वीडियो को पूरा देखें मित्रो आज बुद्वार है गड़ेशी महराज का दिन है गड़ेशी महराज की घर में रहकर पूजा अरचना करें मित्रो और कमेंट में जै गड़ेशी महराज लिखें गड़ेशी महराज आप शवी की मनुकामना पूरी करेंगे मित्रो और वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करें और all पर select कर लें ताके हमारी शवी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे मित्रो अब बात करते हैं आज की चाड़क किनिते ग्यान के बारे में आज चाड़क की जी कहते हैं हर इस्तरी को अग्यनता से दूर रहना चाहिए अग्यनता इस्तरीयों के लिए अच्छी नहीं होती चाड़क की जी ने इस बात का उलेख किया है कि जो भी इस्तरी जीवन में अग्यनता की रह पर चलती है वह कभी वी शुक शानती का भोग नहीं कर पाती है चाड़क की जी कहते हैं इस्तरी को ग्यान ब्यान होना चाहिए और एक परिवार की नीव इस्तरी ही होती है एक इस्तरी का होना ग्यानवान परिवार के लिए बहुत ही जरूरी होता है मित्रो यही था आज की चाड़िक की नीती का ग्यान पशंद आया हो तो एक लाइक जरूर करें अब बात करते हैं आज के पाचंग के बारे में पाचंग तेरे चनवरी दिन है बुद्वार तिती है अमावश्या नच्छत्र चल रहा है उत्राशडा रितु चल रहा है हैमंत पच्छ चल रहा है कृष्न पच्छ आज शूरे ओदय होगा च्छे बज कर उनीश मिनट पर और शूरे अस्त होगा पाच बज कर बारह मिनट पर आज का शुबश मैं एक बज के चबईस मिनट से दो बज कर अठारह मिनट तक आज का अशुबश मैं दस बज कर चार मिनट से ग्यारे बज कर सताईश मिनट तक आज तुला रशी वाले लोगों की भागिशाली शंक्या पाँच है और भागिशाली दिशा पूर्व है और भागिशाली रंग हलका पीला है मित्रो अब बात करती हैं आज के संपूर राशी फल के बारे मैं आज का दिन शुवफल रायक रहेगा काम करने मैं शुक और शफलता प्राप्ती होगी परिवार जीवन आप दूसरों के भले की सोचने की दिल से सेभा भी करेंगे दुवतिय धन भाव और ब्रमह स्पति ब्रचक राशिस का होकर आप ब्रजमान करेंगे आज आप अपने गुरु के प्रते पूर भाव और निस्ठा रहेंगे आर्थ किस्ति आपके अधिकारवा शंपत्ती में ब्रद्ध होगी आज नए कार्वेयों में इन्वेस्ट करना पड़ेगा तो शुब रहेगा रुका हुआ धन मिलेगा प्रियाश शेग सभी कार बनने की शंभावना बनेगी और धनलाव होगा यश्मान में ब्रद्धी होगी मित्रो यही था आज की राशी का राशी फल पशंद आया हो तो लाइक करें शेयर करें शब्सक्राइब करें ओल पर शिलेक्ट कर लें ताके हमारी शवी वीडियो आप तक शब्शे पहले पोँचे मित्रो